नमस्कार, तो आज मदर्स्टी है, वैसे तो हर दिन मदर्स्टी ही होता है, एक एक स्ट्रोजर और निम्रोलोजिस्ट होने के नाते मैं कुछ चीज़े शेयर करना चाहूंगी, बिसिकली हम मदर्स को लगता है कि हम अपने बच्चे की ओवरॉरल ग्रोथ कर दे, स्टडी में तो वह अच्छा होई, स्पोर्स में भी जाए, आर्टिस्टिक लाइन में भी अपना कॉंटिविशन करें, और सोशली भी आक्टिव हो, हमें यह समझने की ज़रूरत है, जब हमारा बच्चा किसी एक पर्टिकलर डेटो बर्थ को बोन होता है, तो उस डेटो बर्थ में कुछ प्लानेट्स का उसकी ओवरूर परसनालिटी पर रूल होता है, और उन प्लानेट्स के अपने स्किल्स सेट होते हैं, तो हमें ज़रूर फाइंड आउट करने है कि हमारे बच्चे की ज़रूर बर्थ की अकॉर्डिंग, कौन से प्लानेट्स में क्या स्किल्स है और हमें उनको इन्हेंस करने में अपने बच्चे की स्केश परिके से सपोर्ट करने हैं, कोई बच्चा स्टेडी में बहुत अच्छा होगा, तो वो इंट्रोवर्ट होगा, कोई स्पोर्ट में कमार कर रहा होगा, तो स्टेडी में बननी लगेगा, कई बच्चा आर्टिस्टिक लाइं में इतना अच्छा कर जाते कि आप उनके हाथ में ब्रश या स्केच पैन दे दो तो उनकी उंगलिया खुद बखुद चलनी शुरू जाती है तो हम मदर्स को सिर्फ अपने बच्चे की स्किल्स को फाइंड आउट करना है और उसको इनहेंस करने में उनकी हल्प करना है थैंक यू